देखो कुछ ब्रेंड ऐसी होती है जिनके नए प्रोडट को ना फिर्स सेल में बाइल करने का मतलब ही नहीं बनता है एक्जामपल के तौर पे ये है मेरे पास ओनर टू हंड्रेड जिसको मैंने अराउंड बाइस हजार रुपय में खरीदा है लाँच हुआ था 35,000 रुपय के अराउंड ओफर वगरे लगा के 30-32 में मिल रहा था फिलहाल फ्लैट 25,000 रुपय का मिल रहा है 3,000 रुपीज का कूपन ओफर मिल रहा है 22,000 का पड़ जा रहा है इवन अगर आप एक्षेंज वगरा लगाओगे तो यार 15-17,000 रुपय में इसको अब बहुत इसली अभी ग्रैब कर सकते हूँ बट क्या इस प्राइसिंग में भी ये लेने लायक है कि नहीं है पिछले आप 15 दिनों से इसको रेगुलर यूज कर रहा हूँ और मैं बहुत ज़ादा सब्प्राइजड हूँ खास करकि इनकी यूआई और खास करकि इसके कैमरास को लेके तो आज के वीडियो में फुल टू फाइनल आपको इसका रिव्यू देता हूँ किस तरीके का फोन है और ये वीडियो स्पॉंसरड है सर्फ मेरे दुवारा तो नीचे यार जाके सब्सक्राइब वालो बटन जरूर से दबालो क्योंकि यार ऐसे फुल रिव्यू लाने में बहुत ज़ादा मेहनत लगती है देखो सबसे पहले box content की बात कर ले ना देखो एक चीज़ सिंपल है यहाँ पर आपको in the box charger नहीं मिलता है इस पेस खाली छोड़ दिये इनोंने इंडिया में देना चाहिए था यार खाली छोड़ के ऐसा अच्छा नहीं लगता है वैसे बढ़ हाँ उस चीज़ों को अगर आप side करोगे phone पे हम आएं और phone की back को अगर आप देखो मेरे पास यह white वाला variant है जो कि थोड़ी सी marble वाली finish देता है सबसे पहले आप हाथ में लोगे ना इतना मेज़ोर से कहुँगा कि यार premium feel यह पोरी तरीके से देता है यह आपने एक premium device in hand लिया हुआ है वैसे यह back से जो white वाला variant है थोड़ा slippery जरूर से है तो आपके हाथ में यह fissile भी सकता है back से आप थोड़ा marble टाइप वाला texture मानके चलो इसके अंदर आपको मिलता है matte finish है, back से यह glass है तो इसके अंदर आपको finger pin smutches या scratches उत्ती जल्दी visible नहीं होने वाले है तो उस चीज अच्छा रहता है वैसे ही आपको camera model कैसा लग रहा है यह आप मुझे यार comment करके ज़रूर बताना मुझे यार ठीक ठाक सा यहाँ पर लगा है, बहुत ज़ादा exceptional नहीं है बढ़ हाँ अच्छी चीज यह है कि यार slim form factor में है वैसे middle frame इसका plastic आता है और weight balance भी अच्छा करा हुआ है around 190 gram से अंदर ही इसका weight रहता है one hand use आप ठीक ठाक से यूज़ कर पाओगे premium in hand feel, design अच्छा होना चाहिए यह tick पूरी तरीके से लगाता है बढ़ हाँ इसके अंदर display protection कौन सी use करी है उसको इतना जादा specify नहीं करा है तो जरूर से recommended रहेगा कि यार आप इसके अंदर cover और screen protector लगा कि इसको use करो तो जादा beneficial रहेगा वैसे इसके अंदर dual speaker बहुत जादा surprising लगे Dolby Atmos का support नहीं है 200% तब volume चली जाती है बट यार loudness अच्छी है अच्छी quality का music आपको इसके अंदर सुनने को मिलेगा बट नहीं जो haptics है typing वाले motor वो इद्दम average वाले आपको मिलता है इवन यार एक और चीज मैंने नोटिस करी जो buttons वगे रहे हैं सुनो आप बड़ी अजीब सी सस्ती वाली थोड़ी सी feel लेते है buttons भी थोड़े से improved हो सकते थे I think वो थोड़े सा मुझे feel हुआ है बट बाकी उसके लावा जहां सबसे तगड़ा काम कियाना I think वो है display यहाँ पर यार यह आपको 3D quad curved वाली display मिलती है मतलब आप इसको mixture मान सकते हो ना यह पूरी तरीके से flat है ना यह पूरी तरीके से curved है दोनों का mixture दोनों के बच्चे का यहाँ पर और यह अच्छा वाला mixture है मतलब यह premium भी display लगती है और use करने में इसके अंदर miss touch भी बिलकुल नहीं होते है स्पैसिफिकेशन वाइस देखोगे तो 6.7 की यह full HD plus वाला आपको यह quad curved AMOLED display का panel मिल जाएगा और सबसे सही चीज HDR certified है आपको यार Netflix में भी HDR और normal content YouTube के अंदर आप 4K में watch कर सकते हो और picture tuning अच्छी मिलती है थोड़ी से vibrant side colors वग रहा है इसे करोगे बट जहां पर यार बात आती है इनके software experience की देखो बहुत टाइम बाद मैंने इनका magic US as a regular device में यूज करा है और बहुत सारी चीज़े इसके अंदर पता चलिए है mix है कुछ चीज़े अपडेट का promise उन्होंने यार 2 प्लस 3 years का ही करा है I think यार 35,000 रुपय के इसाब से तो बहुत कम है वैसे 25 में आ जाओगे तो कुछ और भी device इससे अच्छा promise देते है बट उसको हम side भी कर दे तो ठीक है क्योंकि यार बहुत ज़ादा इसके इन्दर blood wear वगरा नहीं थे useful वाले थे अगर आप चाहो तो आप उनको install कर सकते हो बट जहाँ पर features की बात आती है बहुत सारी features है देखो यार अभी मैंने जब recent time यूज करा है तो एक October का security patch वाला update भी आ गया है जिससे यार AI के में भी दो तीन और feature एड हो गया है सबसे पहले तो आपको इसके अंदर circle to search का भी option अब मिल जाता है ये इस device में प्राइजिंग में आने आने वाला एक lot of devices ये मिलेगा flagship वाला feature उसी के इलावा इनके AI वाले feature बहुत सारे अलग लग लग मुलते हैं सबसे पहले तो आपको इसके अंदर देखो वो magic capsule वाला option मिल जाएगा जो कि Dynamic Island यानि iOS को copied किया हुआ यहाँ पर ये feature मिलता है बागी इसके अंदर आपको एक magic portal करके यहाँ पर AI feature मिल जाएगा जिससे आप कोई भी object को drag कर सकते हो किसी भी application के उपर वो भी काफी useful type का लगा इवन AI editing का भी बहुत सारा feature है गैलरी के अंदर अगर आपको image वगरा edit कर नहीं है background चे, eraser भी आपको यहाँ पर मिल जाता है इवन video वगरों को edit करने के लिए AI editing वाले भी बहुत अच्छे-चे features आपको इसके अंदर मिलता है देखो, normal AI वाले features काफी सारे मिलेंगे इवन जो इनके basics वाले feature है customization वाले, सबसे अच्छा तो यार ये full screen वाला जो always on display है copied from iOS again वो भी आपको मिलेगा, बट हाँ उसके अलावा भी आप देखोगे lock screen के styles भी थोड़े बहुत इसके अंदर मिल जाते हैं themes वगरा है, home screen की settings है icons वगरा को आप यहाँ पर change कर सकते हो even basic app lock करना हो dual apps वगरा बनाने हो, वो भी आपको इसके अंदर work करता हुआ option में मिल जाएगा, बसे ये जो recent update आई थी इसमें status bar को भी fix करा है, पहले बहुत चोड़े-चोड़े icons आदे थे, अब यहाँ पर icons वगरा को एकदम set कर दिया है size के हिसाब से, even अगर आप इसका control center देखोगे, तो truly inspired form iOS ये फिर से आपको देखने को मिलेगा ठीक लगता है भाई, यूज करने में कोई in the future आजाए, अगर आप ये phone यूज कर रहे हो आपके में है की नहीं है, यार, comment करके मुझे जरूर से बता देना, क्योंकि ये चीज मुझे अभी तक तो फिलाल नहीं मिली इसके अंदर वैसे call recording की बात आई है, तो यार, इसके अंदर मैंने यूज कर रहे है, भाई, अराम से 7 hours का screen on time मुझे इसके अंदर मिल गया था, अब मैं proper आपको sony कर पा रहा हूँ, क्योंकि एक दन के अंदर मैं पूरा इसको drain तो ऐसे नहीं कर पाया था, बट हाँ, इसके अंदर, यार, वो day to day के साथ से reset होता रहता है, पूरा 100 से 0 वाला नहीं दिखाता है, बट calculate करके आपको मैंने 7 hours के around यहाँ पे बताया है, इस screen on time मिलेगा, जो कि अच्छा है, उससे plus भी आप निकाल सकते हो, मैंने थोड़ी बहुत gaming भी heavy कर ली थी, तो दोनों में आर idle drain 6-7% का easily आपको मिल जाएगा, बागी 100 वाट की charging, around 35 minute लेता है, फुल चार्ज होने में, आपको इसका अलग से charger purchase करना पड़ेगा, वैसे मैं एक और charger का link दे दूँगा, जो मैं typically normally use करता हूँ, जो iPhone भी मेरा charge हो जाता है, normal सारे अगर आप देखना चाहो तो उसको आप check out कर लेना, बट इसके अलावा जो थोड़ी सी कम वाली चीज और आना शुरू होती है, वो है performance side में, देखो इसके अंदर आपको snapdragon का 7th Gen 3 वाला प्रोसेसर मिलता है, UFS 3.1 की storage मिल जाएगी, आप देखोगे तो decent से इसके अंदर निकल के आते हैं, आते हैं उधर कोई जादा दिक्कत नहीं है, बट हाँ, day to day use के जहां पर बात आती है, देखो यार इसके अंदर animation देखने को मिलता है, खास कर कि 25,000 उपर वाली pricing के साब से थोड़ा सा shocking है, क्योंकि non वगिरा में नहीं मिलता है, animation बहुत time पे अच्छा smooth भी work करता हुआ आपको मिलेगा, मुझे as such कोई भी दिक्कत नहीं है कि animation अटक रहा हो, बहुत lag कर रहा हो, ऐसा है कि अगर आप बहुत सारे tasks एक साथ करने लगोगे, तब थोड़ा बहुत कभी आपको दिखेगा कि animation थोड़ा सा shattery type का feel दे रहा है, रुक रुक के आ रहा है, वो बहुत ही minimal, बहुत ही कम जगा पे आई such मुझे feel दिया, day to day years में ऐसा बिलकुल भी नहीं लगा कि ए फोन बहुत जादा आटक रहा हो, शattery हो, laggy हो, hang हो रहा हो, ऐसा कुछ भी नहीं लगता है, नॉर्मल यूज में smooth चलता है ये फोन, इतना मैं जरूर से आपको कह सकता हूँ, इवन इसके अंदर आपको pip mode का भी option मल जाता है, तो multitasking आप इसके अंदर बड़े ही अराम तरीके से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, देखो performance में थोड़ी से दिक्कत, camera application के अंदर कभी-कभी मुझे लगी थी, जैसे click करने में थोड़ा सा time लेता है, कभी-कभी इधर उधर camera को change करो तो थोड़ा सा time लेता है, आप वो moto जितना नहीं है, बट थोड़ा बहुत आपको मिलेगा, वैसे जैसे आप images click करने के बाद इसको देखने चाहोगे न, वहाँ पर आपको background प्रोसेसिंग देखेगी कि हाँ, कुछ time ले रहा है, the second ले रहा है photo click करने के बाद इसको process करने में, बट I don't mind that, जब तक अच्छी photo निकल के आनी चाहिए, एकदम hang नहीं होता है, वो चीज में मुझे ये बहुत साही लगा है, बागी इसके अंदर heavy gaming वगगरा भी मैंने करके देखी, आप देको 60fps वाली bgmi के अंदर unlock मलती है, और gaming में दिक्कत नहीं दे रहा था भाई, एकदम small ticket चल रहा था, और फिलाल इतना मैं ज़रूर से कहूँगा कि यार heat बिल्कुल नहीं हो रहा था, मतलब ऐसा भी नहीं है, कि warm हो जा रहा हो, feel दे रहा हो कि यार back से गरम होने लग रहा है, यह चीज मैंने outdoor में जब video recording करी तब भी notice करी, भाई, heat नहीं होता है, तो उधर भी उन्होंने optimize अच्छे से करके रखा है, देखो ऐसा सोच के चलो, performance एकदम smooth मखन वाली नहीं मिलेगी, बठा मिलेगी, थोड़ी balance चीज़ों में आपको वो चलती हुई रहती है, वैसे हाँ, basic चीज़ें जैसे तो मैं बता दू, आपको 5G का support इसके अंदर मिल जाता है, अच्छा चलता है, 4G plus का भी support मिलता है, अभी तक मुझे इसके अंदर 5G plus का support नहीं मिला है, कॉर्ट रॉक्स वगिरा की भी कोई दिक्कत इसके अंदर नहीं थी, even NFC का भी यहाँ पर support मिल जाता है, तो वो भी एक better चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी, but in the end, जहाँ बात आती है, cameras की जो की बहुत ही surprising वाला point है, literally या, देखो, main sensor आपको 50MP का OIS के साथ, Sony का मिलता है, IMX906, और एक 50MP का Telephoto 2.5X वाला Sony का ही sensor मिलता है, यह भी OIS के साथ है, और आपको 12MP का Ultra Wide Plus Macro Camera मिल जाएगा, साथी साथ 50MP का एक Selfie Camera भी मिल जाता है, सबसे पहले तो देखो, आपको इसके अंदर जो main sensor है, और जो Telephoto sensor है, उससे आप यार 50X तक Digital Zoom Shots वगरा भी क्लिक कर सकते हैं, मैं आपको अलग-अलग दिखा दे रहा हूँ, देख लो, बहुत सही है, colors का थोड़ा सा फिर बदल, अगल-गल-ग आप lens में जाओगे तो थोड़ा सा दिखेगा, बट यार यार जो main sensor है, यार जो 2.5X Telephoto है, सबसे पहले आप यार यहाँ पर low light वाली images को check out करो, यहाँ पर दिवाली का time है, और इस time पर भाई मैंने low light में बहुत सारी photos वगरा क्लिक करी है, और बहुत अच्छे से यहाँ पर इसने colors को manage करा है, low light के अंदर details को निकाला है, क्या बहतरीन shots लग रहे हैं यार low light के अंदर, इविन इसके अंदर देखो, जैसे Harcourt Studio का इन्होंने एक option दे रखा है, जिसमें 2-3 filters लग रहा है, वो अलग-अलग filters में भी मैंने इमेज वगरों को क्लिक करा है, मस्त लग रही है, अच्छे useful filter लग रहा है, खास करकि black and white वाला तो अपनका personal favorite हो गया है, बट हाँ, इस चीश से side it हो यार, देखो main sensor की बात जैसे कर रहे थे, आपको low light में better range shot मिल रहे है, इवन daylight के भी shots अगर आप यहाँ पर check out करो यार, अच्छे shots यहाँ पर क्लिक हो रहे है, subject को थोड़ा सा boosted side जरूर से लग रहा है, थोड़ा सा वो जो vibrant वाली tune रहती है ना, उस तरफ वाला थोड़ा से लग रहा है, वैसे हाँ इसके जो 2.5 वाले portrait shot हैं, वो बहुत अच्छे है, edge detection बहुत ही सही इसके अंदर मिलता है, reality में यार मैं बिल्कुल ही shock हो चुका हूँ, जब मैंने इसको लिया था मुझे लगा था बाई, इतना कुछ खास camera memory नहीं है, पर जब click हो के process करें के ये photos को निकालता है, low light के अंदर, portrait के अंदर, बहुत अच्छे shots यहाँ पे निकल के आते हैं, खास कर कि 25 में तो अगर आपको ये phone मिल रहा है या उससे नीचे मिल रहा है, I don't think कि इससे better consistent shot को ये निकाल पाएगा, यही चीज यार आप ultra wide में भी देखो न, तो shots वगेरा बहुत सही है, मतलब यार capture अच्छे से कर रहा है, even color shift बहुत कम आपको मिलता है, details भी आपको यहाँ पे अच्छी मिल जाती है, और low light में भी ultra wide usable है, यहाँ पे मैंने ये चीज देखी है, जब दिवाली और photos वगेरा क्लिक कर ये बहतरीन shot निकल के आए है, even दोहीं पे selfie camera के भी मैं अगर बात करूँगा, तो यहाँ पे भी देखो, shots वगेरा actually में अच्छे है, contrast वगेरा का यहाँ पे थोड़ा सा issue है, कि यहाँ थोड़े over contrasty shot, खास करकि portrait में यहाँ पे निकल के आते हैं, यहाँ पे portrait का edge detection उतना अच्छा नहीं है, selfie camera मैं कहूँगा चीक यहाँ पे work करता है, बट थोड़ा और improve किया जा सकता है इसको, वैसे इसके अंदर भी आपको कोई HDR management का issue नहीं देखने को मिलेगा, shots वगएरा decent से यहाँ पे निकल के आते हैं, low light में भी ठीक यहाँ पे photos वगएरा click कल लेता है, but I think selfie camera थोड़ा details वगएरा और थोड़ा contrasty tune जादा हो जाती है, back camera जेतना अच्छा है ना, selfie camera उतना अच्छा नहीं है, थोड़ा improvement की ज़रू से ज़रुत है, बट जहाँ पे video recording आती है, बहुत ही simple चीज आपको बताऊँगा, 4K 30fps के video recording, main sensor, telephoto, ultrawide, selfie camera, सभी से आप कर सकते हो, यह sample आप देख लो, alright, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, 4K 30fps के video recording कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मल जाएगी, अभी थोड़े सा सूरज देवता डल से चुके हैं, बट हाँ, video recording आप देख सकते हो, कि इस तरीके से आ रही है, do let me know, वैसे थोड़ा इधर आईए, इधर आईए, इधर आईए, इधर आईए, तो इधर हाँ, बाकी, video record करते करते, अल्ट्रा वाइड में भी switch हम कर सकते हैं, तो कुछ इस तरीके से, अल्ट्रा वाइड में आपको देखने को मिलेगी, और 3X में भी कर सकते हो, तो 3X में जूम कर लेते हैं, फड़ाबट कुछ इस तरीके के आपको बिल जाती है, video recording side, I think it's doing a really good job, वैसे, फ्रेंट सेल्फी कामरा में भी switch कर सकते हैं, वीडो बनाते बनाते हैं, वीडो बनाते बनाते में, फ्रेंट कामरा में भी आगया, और फ्रेंट कामरा में भी 4K, डटी एस वीडो रिकॉर्ट होती है, ये वाली चीज ना, वहुत जादा बैटर है, if you are looking for like vlogging के लिए device, अगर आप डूण रहे हो, 4K में आप कर सकते हो, मतलब ऐसे वीडो बना रहा हूँ मैं, फ्रेंट सेल्फी कामरा में भी 4K में हो रही है, और अच्छी क्वालिटी भी हो रही है, अगर आप यहाँ पर adjustment वगएरा देखोगे न, तो काफी better तरीके से adjust भी कर रहा है, background के साथ, आपको यहाँ पर मिल जाएगा, और जैसे बनाते बनाते अगर मैं चाहूँ, shift कर सकता हूँ, back camera के अंदर, एं selfie camera के अंदर, तो अच्छा का मैं वीडियो रिकॉर्डिंग में थम्स अप है, देखो जितनी चीज़े अभी तक मैंने इसको एक use करिये न, मैं reality न बताऊंगा, अगर honor वो वाली चीज़ अपनी ना करे न, कि pricing इतना high करके लेके आते हैं, फिर बाद में 3-4 महीने बाद एकदम ड्रॉप कर देते हैं, अगर वही ड्रॉप वाले price में पहले ही launch कर देना, तो इनका market बहुत अच्छा हो सकता है, फिलहार मैं इतना ज़रु सका हूँगा, क्योंकि अगर अगर आप भी देखो 25,000 उपर में, तो इसलिए भी अगर आप देखोगे, तो और और phone काफी अच्छा package में आता है, बट इसको लेने से पहले आपको एक चीज़ और मैं recommend करूँगा, अपने area में आप चाहिए करना, कि honor का service center है कि नहीं है, क्योंकि honor अभी उतनी prominent brand नहीं हुई है, कि आपको service center मिलता है कि नहीं मिलता है, क्योंकि बाद में कोई दिक्कत आई, तो आपको इधर उधर भागना आना पड़े, वो चीज़ चेक करके, आप इस phone को I think 22,000 उपर वाली range में बहुत अराम से खरी सकते हो, बाकिए अगर आपका कोई question है, तो comment section में पूछ लेना, वीडियो पुसंद आई है, तो like कर देना, share कर देना, मिलूँगा आपसे कौनी वीडियो के साथ, till then take care, बाबाई